नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन्त मारा स्टेट बूर्ड मैथेमेटिक्स, चप्टर नमबर 3, एटसेफ एंड इलसी हम तो फर्स्ट पॉइंट इस चप्टर में हम देखने आले हैं, वो है फैक्टर सॉफ नमबर, नमबर के फैक्टर, नैच्रल नमबर हमने पहले चप्टर में देख लिए हैं, इंटिजर्स भी देख लिए हैं, कैसे हैं, तो नैच्रल नमबर्स काउंटिंग नमबर्स होते हैं, वन टू त्री फोर ऐसे अप टो इंपिनिटी तक उसके बाद इंटीजर्स होते हैं ओल नंबर्स होते हैं जीरो इन में एड़ करने के बाद all numbers बनते हैं और natural number की negative numbers natural number और 0 इन सभी को मिला के integers होते हैं तो number के factor क्या होते हैं अब ये point शुरू करने से पहले आप सभी कॉन रोद है कि चनल को subscribe करें like share करें और bell icon प्रेस करें जिससे की आने वाले videos का notification आपको मिल जाए factors of a number देखिए अगर कोई number है 15 तो 15 को कौन से number से divide होगा अब 15 को 1 से divide होगा 1 से हर कोई number को divide होता है तो 1 सभी का factor है फिर उसके बाद 3 से divide होता है 3 5 से 15 5 से divide होता है और 15 से divide होता है 15 बन जा 15 तो 15 के factors होगे 1, 3, 5, 15 अब prime factors के multiplication के form में 15 को हम लिख सकते हैं वो अलग form है 3 into 5 3 into 5 15 आप देखिए 15 के factors 3 और 5 1 और the number itself वो तो इसके factor होते ही है तो इन्हें हम कहते हैं 1, 3, 5, 15 15 के factors हैं अभी 20 के अगर factor हमें बाइंट करने हैं total तो 1 से divided होगा 2 से divided होगा 4 से divided होगा 5 से divided होगा और 10 से divided होगा और 20 से divided होगा 1 से divided होता है 2, 10 जा, 4, 5 जा, 5, 4, 10, 2, 1 जा तो यह सभी 20 के factors हो गए नेक्स्ट पॉइंट है प्राइम नंबर प्राइम नंबर क्या होते हैं देखिए ऐसे नेचरल नंबर ऐसे नेचरल नंबर ऐसे नेचरल नंबर नेचरल नंबर विचार विचार हेविंग ओनली टू फैक्टर वन एंड नंबर इटसेल तो जो नंबर उनके दो ही फैक्टर है अभी सबोज हमने ले लिया नंबर वन अब वन के फैक्टर वन को वन ही से डिवाइड होता है तो इसका एक ही फैक्टर है तो यह प्राइम नंबर हम इसको नहीं कहेंगे अब अगर हम टू ले तो टू को टू से डिवाइड दो नंबर इटसेल मतलब टू से टू को डिवाइड होता है और वन से भी डिवाइड होता है तो इन दोनों से होता है और कोई तीसरा नमबर हमें नहीं मिलता जिससे कि 2 को completely divided हो या उसे के table में हो तो 2 जो है वो first prime number है अब देखे 2 even भी है और prime भी है तो एक ही इकलोता नमबर है 2 जो prime भी है और even भी है तो आगे आगे आने वाले जो सभी even numbers है उन सभी को 2 से divide होता है 4 को 2 से divide होगा तो 4 prime number नहीं रहेगा अब देखे 3 3 को 1 से divide होगा और 3 से होगा 3 के 2 ही factor आगे 2 ही होने चाहिए तीसरा अगर होगा तो वो prime number नहीं होता हो होता है composite number तो composite number की definition है कि जिस number के 3 या 3 से ज़्यादा factors है उन्हें हम composite कहते हैं आप देखे 2 के बाद 3 3 के बाद 4 4 को 1 4 और 2 इन से divide होता है 1 4 2 से divide होने के होने के होजे से 4 prime number नहीं है उसके बाद 5 देखी 5 को 1 और 5 से divide होता है कोई और नंबर से divide नहीं होता 6 को 2 3 1 अब 2 3 1 ओगए तो 3 factors हो गए 6 नहीं फिर 7 फिर उसके बाद आता है 11 13 17 ऐसे जो numbers हैं यह सभी prime numbers हैं 1 200 तक कुल मिला के 25 prime numbers आते हैं वो आपसे भी आप लिख सकते हैं next point है co prime numbers और relatively prime numbers और mutually prime numbers अभी देखिए co prime क्या होते हैं prime number तो यह हो गए सभी अभी जो हमने देखा उनकी सिर्फ दो ही factor होने चाहिए आप co prime में 2 numbers होते हैं 2 की pair होते हैं suppose हमने 8 ले-लिया और 15 ले-लिया तो वन छोड़कर 1 छोड़कर 8 के और 15 के हमें prime factors या इनके सभी factors हमें find करने हैं तो 8 को 2 से divide होता है फिर 4 से divide होगा 8 से divide होगा 15 से 15 को 3 से divide होगा 5 से होगा 15 से होगा अब इन दोनों में कोई भी common factor नहीं है जो दोनों तरफ हो 8 को भी और 15 को भी divide होने वाला कोई भी number है नहीं 1 छोड़कर 1 से तो सभी को होता है तो 8 और 15 ये दोनों number co prime हो गए तो इन्हें हम कहेंगे co prime numbers co prime की pair होती है अब पहले number को जिस जिस number से divide होगा उन सभी number से 15 को divide नहीं होगा तब हम उन्हें कहेंगे co prime numbers 1 छोड़कर इनके दोनों के factors सभी अलग-अलग होने चाहिए तो ऐसे पहर हम बहुत सारे निकाल सकते हैं कि सब्स हमने ले लिया 15 तिर आएगा अब 20 ले लिया सभूस 15 और 20 ले लिया तो दोनों को common factor 5 है जिससे divide होता है तो 15 और 20 ये दो number को प्राइम नहीं है तो को प्राइम पेर को हमें bracket में लिखकर उन्हें लिखना है अब जो भी को प्राइम नंबर्स होते हैं या sorry prime number होते हैं उनके अगर हम पेर मिलाएं पेर लें तो वो सभी को प्राइम होते ही हैं तो 3,5 को प्राइम है 5,7 को प्राइम है यह 7 और सबस्वास 17 को प्राइम है तो यह सभी को प्राइम नंबर्स के examples हैं next point है twin prime numbers अब देखें twin prime numbers क्या होता है जिस 2 prime numbers के बीच में 2 का difference होता है तो उन्हें आम कहते है twin prime numbers 2 prime numbers having the difference of 2 2 का difference होता है suppose 3 or 5 इन दोनों के बीच में 2 का difference 75 में 2 का difference 1113 में 2 का difference तो इन्हें ह Persian numbers 10 prime numbers next point है composite numbers अब जिन numbers के factor 3 या 3 से ज़्यादा होते हैं उन्हें हम composite numbers कहते हैं numbers which having 3 or more than 3 factors for example सबोज हमने 4 ले लिया है तो 4 के जो factors हैं 1, 4, 2 सबोज 10 ले लिया तो 1, 2, 5, 10 तो 3 से ज़्यादा factor 3 या 3 से ज़्यादा factor हो सकते हैं उन्हें हम composite number कहते हैं अब जो देखे 1 जो number है उसके 3 और 2 factor नहीं आते वो नहीं आते तो यह prime भी नहीं है और composite भी नहीं है प्रक्टिस से 10 question number 1 which number is neither prime nor a composite number जो prime भी नहीं है और composite भी नहीं है ऐसा number कौन सा है तो वो है 1 क्योंकि 1 के मतलब 1 का एक ही factor होता है 2 या 3 नहीं होते question number 2 which of the following are pairs of co-primes अब co-prime numbers के pairs हमें find करना है 8 और 14 co-primes हैं क्या अब देखे 1 चोड़कर 8 और 14 को कौन से number से divide होता है 2 से होता है तो दोनों को 2 से divide होता है 1 चोड़कर कोई number है जिससे दोनों को divide होता है तो ये co-primes नहीं है अगर इनका common factor मिलता है तो ये co-prime नहीं होते अगर नहीं मिलता है तो होते हैं तो इनको 2 से डिवाइड होता है तो हमें लिखना है not co-prime इस दोनो co-prime नहीं है 4 और 5 अब 4 के factors हैं 1, 2, 4 5 के 1, 5 common factor 1 चोड़कर दूसरा कोई भी नहीं है तो यह co-primes है तो हम इने कहते हैं co-primes are co-primes these are co-primes अब देखे 17 और 19 17 और 19 दोनो प्राइम नंबर से हैं अगर दोनो भी प्राइम हो तो उनका 1 और वही नंबर इनके अलोग कोई भी factor नहीं होता तो यह co-primes obviously होते ही है तो हम इने लिखेंगे are co-primes अब 27 और 15 दोनों को 3 से डिवाइड होता है तो यह co-primes नहीं है तो ठीक है दोस्तों अभी इस वीडियो में इतना ही नेक्स्ट क्वेशन नंबर 3, 4, 5 और 6 हम नेक्स्ट वीडियो में लेंगे ठीक है तब तक के लिए नमस्कार